गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स मैं आपकी हिंदी की टीचर मिस स्निग्धा। आज हम अपना दूसरा चैप्टर शुरू करने जा रहे हैं, जिसका नाम है वर्ण विचार। वर्ण, भाषा की सबसे छोटी इकाई ध्वनि होती है। ध्वनि का लिखित रूप वर्ण कहलाता है। वर्ण को अक्षर भी कहते हैं। वर्णों के क्रमबद्ध व व्यवस्थित समूह को वर्णमाला कहते हैं। वर्ण के प्रकार, स्वर। स्वर का उच्चारण बिना किसी वर्ण की सहायता के स्वतंत्रता पूर्वक किया जाता है। व्यंजन। जिन वर्णों के उच्चारण में स्वरों की सहायता लेनी पड़ती है, उन्हें व्यंजन कहते हैं। स्वर के भेद। ह्रस्व स्वर। इनके उच्चारण में कम समय लगता है, जैसे अ, इ, उ, री। दीर्घ स्वर। इनके उच्चारण में ह्रस्व स्वर से दुगुना समय लगता है, जैसे आ, ई, उ, ए, ऐ, ओ, औ। प्लुत स्वर। इनके उच्चारण में तिगुना समय लगता है, जैसे ओम। आयोगवह। इनका योग न स्वर और न ही व्यंजन से होता है, जैसे अन, अह। स्वरों की मात्रा। इस टेबल के माध्यम से आप समझ सकते हैं कि स्वरों की मात्रा क्या होती है, उन्हें व्यंजन से किस तरह से जोड़ा जाता है और कैसे एक नए शब्द बनाया जाता है। व्यंजनों के वर्ग। पहला, कंठ। क, ख, ग, घ, अंग। तालु। च, छ, ज, झ, ञ। मूर्ध। ट, ठ, ड, ढ, ण। दंत। त, थ, द, ध, न। ओष्ठ। प, फ, ब, भ, म। अंतस्थ। य, र, ल, व। ऊष्म। तालव्य श, मूर्धन्य ष, दंत स। ह। संयुक्त। क्ष, त्र, ज्ञ, रि।
अन्य, कोई व्यंजन अपने समान व्यंजन से मिलता है तो उसे द्वित्व कहा जाता है, जैसे च, क, प। दूसरा, दो व्यंजनों और एक स्वर के मेल से बनता है संयुक्त व्यंजन, जैसे क्ष, त्र, ज्ञ, श। जिन शब्दों के सही उच्चारण के लिए उनके नीचे बिंदु लगाया जाता है उसे आगत व्यंजन कहते हैं, जैसे ज, फ। शब्द के प्रत्येक वर्ण को अलग करके लिखना वर्ण विच्छेद कहलाता है, जैसे क प्लस आ प्लस म प्लस अ is equal to काम। अब दिए, अब हम लोगों ने अभी तक जितना भी पढ़ा उसके आधार पर कुछ प्रश्न हैं, इनके उत्तर दें।